नमस्कार, जन सरोगार मंच्टों के पेज पर कवीता जब बोलती है कारिक्रम के अंतरगत मैं उपस्तित हुआ हूँ, मैं सबसे पहले मेरी एक कवीता सुनाना चाहता हूँ, सुनिएगा, कवीता इस तरह से है, कि पत्थरों में भी नफस देखा है मैंने, दिल होता है उनके भी सीने में, देख सकता है जिसे सिर्फ कोई पत्थर दिल ही, उनके सीने पर बने निशान, कहानी कह रहे हैं सब्भेताओं के, कोमलकांत मनोभाओं की, जिसमें विक्सित और एविक्सित दोनों तरह के समाजों के द्रिश्टांत छपे हैं विस्तार से, पत्थरों पर उतकेरण शब्दों ने हमें रूबरू करवाया सब्भेताओं के सब्भेपन से, यदि गोर से सुना जाए, तो पत्थर प्रकट करते हैं अपने भावनाएं, ये भावनाएं भावनासील मनुष्य के भीतर हवात देती हैं एक आंदोलन को, और बनाती हैं संस्कृत व्यक्ति, इनके भीतर छिपे अक्षरों में ढूंड सकता है व्यक्ति, लुप्त होती अपनी समवेधनाओं को, इससे उलट एविकसित सब्भेताओं में पत्थर से पत्थर टकरा कर ठेंक दिया जाता है पत्थरों को महज आग सुलगा कर, अथ्वा छापामार युद्ध में एक दूसरे पर पत्थरों की वर्षा करते हुए लहु बहा कर, इन दोनों व्यतिरेकों में पत्थरों का सही इस्तेमाल करते हुए मान रखा जा सकता है सब्भेताओं का, और दूसरी कविता है, क्या तुम समझ पाते हो मेरे कविताओं में मेरे जहन की आंतरिक समवेदना को, मैं कविता में क्या लिखता हूँ, मेरे शब्द कैसे होते हैं, क्या तुम विवेचन कर सकते हो, क्या तुमारे मन को जिनजोडा कभी मेरे शब्दोंने कभी, क्या उन्हें पढ़कर तुम्हें रोना आया, अथ्वा कभी खुशी मिली, क्या कभी क्रोध जगा, या कि फिर स्वेद बहातन से, या कभी किसी के लिए करोणा जगी की मन में कोई बदलाव आया तुमारे, ये सब तुम्हें यदि उद्गूत नहीं हुए, यदि मेरी कभीता तुमारे बुद्धी को नहीं जाग्रत कर पाई, तो तुम्हें कभीता पढ़ना बंद कर देनी चाहिए, अथ्वा फिर मुझे लिखना, और इस बीच मैं एक तुकांत कभीता सुनाता हूँ, तुकांत कभीता है, नया सवेरा होगा, देखिएगा, नया सवेरा होगा, दीप जलेंगे फिर घर-घर में दूर अंधेरा होगा, मर्दन कर काले रातों का नया सवेरा होगा, सूखेगा आखों का जल फिर, होंगे पुलकित गीत घजल फिर, महकेगी श्रिंगारिक उबटन, चमकेगा कुमकुम का जल फिर, घोर उदासी धुंद छटेगी, सभी ग्रहों की चाल रुकेगी, जलती हुई मनों के भीतर, भीशन अगनी ज्वाल बुझेगी, आएगा नव सुबह दिवसले, लुप्त अंधेरा होगा, मर्दन कर काले रातों का नया सवेरा होगा, बेशक तन के जख्म सिलेंगे, गुलशन में नव सुमन खिलेंगे, कम होगी अंतस की तडपन, बिचड़े एक दिन पुनह मिलेंगे, धारा नदियों से फूटेंगी, चुप्पी गलियों की टूटेंगी, कैद हुई निर्दोस्ती तलियां मकड़ जाल से फिर चूटेंगी, शांत पड़े नीडों में वापस सुकत बसेरा होगा, मर्दन कर काले रातों का नया सवेरा होगा, व्यर्थ चक्सुपन खोना कैसा, दुख में गुम्सुम होना कैसा, तैहे इस क्रम का परिवर्तन तब गभराना रोना कैसा ठीक नहीं सास का डिगना, और व्रिथाई भाउक दिखना, करखुच अंगी कार चुनोती, छोड़ो प्रते दिन आशु लिखना बेगर होगा दुख, बेगर होगा दुख सुखों का अपना डेरा होगा, मर्दन कर काले रातों का नया सवेरा होगा कुछ गजलों के सेर मैं सुनाना चाहता हूँ आपको इन कविताओं के बाद, देखेगा बहुत चिचोरी बात सुनाई देर तक, चुप रह हमने लाज बचाई देर तक, पल दो पल ही सोया था ओ संग मिरे, रही बहुत ही गर्म रजाई देर तक, और तीर न कोई उसने मारा था बड़ा, मिली बहुत ही मगर बढ़ाई देर तक, फैला कर जुलफें वो चट पर थी खड़ी, हमने भी फिर पतंग लड़ाई देर तक, बहुत छिचोरी बात सुनाई देर तक, चुप रह हमने लाज बचाई देर तक, और एक गजल है, कुछ-कुछ शेर सुना रहा हूँ, पूरी गजल नहीं सुना रहा हूँ, जो शेर मुझे अच्छे लगते हूं सुना रहा हूँ, बिखरा बिखरा दीवानों का घर लगता है, उल्फत से अब यारो बेहत डर लगता है, है लबालब नफरत ही नफरत से दुनिया, प्रेम तो बस अब केवल मुठी भर लगता है, सन्नाटा है, नम आके हैं, जक्मी दिल है, ये घर भी मेरे जैसा ही घर लगता है, बिखरा बिखरा दीवानों का घर लगता है, उल्फत से अब यारो बेहत डर लगता है, और एक गजल है, कि कुछ भी ठीक नहीं है धंग जमाने में, कुछ भी ठीक नहीं है धंग जमाने में, लोग लगे हैं लडने और लडने में, अपना सारा एब छुपा कर आज सभी नुक्ष ढूंडते धिमके और फलाने में, कृष्ण क्रिपा से जीत गया अर्जुन वर्ना, करण कहां पर कम था तीर चलाने में, कुछ भी ठीक नहीं है धंग जमाने में, लोग लगे हैं लडने और लडने में, और एक अजल है, कि थे गुलाबी लब रक्तिम थे गाल कभी, लगते थे हम खुद भी बहुत कमाल कभी, रहम खुदा का होता है जिस इंसा पे, होने पाता उसका बाका बाल कभी, आरक्षन की भेंट चड़ गया हुनर वगरना, कायम करते हम भी एक मिशाल कभी, कि जुल्म कर रहे आज स्वयम ही गायों पर, अन्तिम शे सुना रहा हूं इस जजल का, कि जुल्म कर रहे आज स्वयम ही गायों पर, बनते फिर थे थे जो की गोपाल कभी, थे गुलाबी लब रक्तिम थे गाल कभी, लगते थे हम खुद भी बहुत कमाल कभी, और एक अंतिम कवीता में सुना करके विराम लेना चाहूंगा, एक एतुकांत रचना है, छोटी सी कवीता है, वो मैं चाहता हूं, कि निरी अंदी होती है धूल, फिर भी यू उड़ती जाती है गोया की आखे हों, ये सही है की चस्मा लगाकर भी वहें नहीं देख सकती भोतिकता, वो जागिरती है कभी कभी किसी की आख में, आखे होते हुए भी मनुष्य होता है अंदे की मानिंद, आखे होते हुए मनुष्य होता है अंदे ही की मानिंद की गिरा लेता है धूल अपनी सही सलामत आखों मे पोस्ता रहता है फिर जाया ही बेकसूर अंदी धूल को बहुत बहुत धन्यवाद